window hallo viewers welcome to the second video of daily wages workers management system पहले वीडियो में हमने आपको इस project का introduction दिया था कि किस तरह यह दृजेक्ट केस तरह फ़यं करता है अब इस वीडियो में हम आपको इसके जो basic tables है उसके बारे में हम आपको बताएंगे सबसे पहले आप Microsoft Excel में जो न्यू फाइल है वो आप उपन करें और सबसे पहले आप जो category वाले टेबल है वो आप इस तरह बनाए यह just a text है सबसे पहले आप category और फिर यह जो categories है आपने जो categories आपने mind में बनाई है आप वो भी लिख सकते हैं लेकिन आप मेरे साथ बनाएंगे तो आपको project जो है वो समझने में आसानी होगी सबसे पहले आप category का जो table है वो इस तरह से आप बनाए और यहाँ पे जो category का sheet है इसको आप इस तरह से rename करके category कर दे इसके बाद आप workers का table है वो इस तरह बनाए कि id name और category यह just text है और फिर आप यहाँ पे जो workers tab है sheet जो tab है इसको आप rename करके इसको workers कर दे इसके बाद आप जो schedule है इसका table इस तरह बनाए id फिर name category date in time out time and total फिर आप workers जो wages हैं उसके लिए आप इस तरह table बनाए id फिर name work slab date total hours normal over और इस तरह यह normal wage फिर जो over time wage है वो आप बनाए फिर जो total wage है फिर इसके बाद जो paired है और फिर balance इस तरह से आप just जो column headers हैं वो आप इस तरह बनाए इसके बाद आप slave के लिए इस तरह से category normal hours overtime और जो slave id है इस तरह आप बनाए और जो summary की जो sheet है उसमें आप इस तरह से यह फॉर्मेटिंग है अगर यह आप ना करें तो भी कोई मसला नहीं है है so I hope आप यह जो sheets है इस तरह आप यह अपने जो project है उसमें आप इसमें यह है कि जो अगर आपके आपका जो file है और उसमें इसको इसको आप उसके esto कर सकते हैं उसको उसको रुटक कर सकते हैं यह फिर ह Toby को शुट करके बनारे हैं इसके बनानी के लिए आ प्टकुत किरेंगे को इसपो आप भाई कर दो मैंने चैनल रहा है Lor gan also comment on the video in the comment section thank you thank you so much